नमस्कार दोस्तों, मैं आज फिजिकल लोखड़ौन से भी एक खराब चीज के बारे में बताने वाला हूँ। आपने सही सुना, फिजिकल लॉकडाउन से भी एक खराब चीज के बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ, वो है मेंटल लॉकडाउन। मेंटल लॉकडाउन मतलब ये मत समझिए कि मेंटली हम सोचना बंद कर देंगे, मगर हम जिस तरीके से सोच रहे हैं उसी तरीके की सोच के साथ फिक्स्ड हो जाना भी एक तरीके की लॉकडाउन है। मैं इस चीज को बहुत अच्छी तरह समझ पाया क्योंकि मेरे साथ एक फिजिकल लॉकडाउन और साथ-साथ मेंटल लॉकडाउन दोनों को साथ-साथ देखने का, परखने का एक मौका मिला। मैं आपको एग्जांपल देता हूं। 2000 से 2010 तक my mother was going through a condition of very severe arthritis, जिसकी वजह से उनकी मोबिलिटी कम हो रही थी और वो एक physical lockdown kind of situation में गुजर रही थी। इनिशियली दोस्त उनका नी सर्जरी हुआ था, उसके बाद थोड़ा सा इंप्रूवमेंट हालात में आया, मगर वो इमीडिएटली डिटोरिएशन भी हो गया था। तकरीबन 8 साल के लिए वो सिर्फ wheel chair as well as bed के लिए कन्फाइन हो गई थी। तो इसको हम एक लॉकडाउन कह सकते हैं। मगर इस लॉकडाउन की वजह से पूरा फैमिली के ऊपर इम्पैक्ट पड़ा, मेनली मेरा ऊपर पड़ा, क्योंकि uh, मैंने इस सिचुएशन को फेस करने के लिए uh, अपने ही करियर्स मैंने चेंज करना शुरू कर दिए, क्योंकि मैं उस समय सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग सिचुएशन में था, वहाँ से मैनेजमेंट से गुजर रहा था। uh, मुझे लगा कि मैनेजमेंट रोल्स बहुत ज़्यादा स्ट्रेसफुल होंगे और मैं अपना फैमिली के लिए ज़्यादा टाइम नहीं दे पाऊंगा, इसलिए मैं training and training and mentoring type of field में चला गया था। मगर उस फील्ड के लिए मेरा माइंडसेट एकदम ट्यून नहीं थी, तो मुझे बहुत परेशानी और तकलीफी उठाते हुए मैंने अपने आप को, मेरे माइंडसेट को मुझे इम्प्रूव करना पड़ा। That I started doing it from 2005। तो मैं लॉकडाउन को एक फिक्स्ड माइंडसेट तरीके से लाइफ को देखने के लिए भी मैं एक लॉकडाउन मान रहा हूँ दोस्तों, क्योंकि अभी हम लोग जिस हालात से गुजर रहे हैं, कोरोना वायरस के साथ सबसे बड़ा ये प्रॉब्लम है कि हम कोरोना वायरस को देख नहीं पाते। तो बिल्कुल वैसा ही हम जब एक माइंडसेट ब्लॉक से गुजरते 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 हैं तो उस किस चीज की वजह से ब्लॉक हो रहा है उसको हम देख नहीं पाते। जैसे हम वायरस को देख नहीं पाते, वैसे ही अपना माइंडसेट ब्लॉकेजेस को हम लोग नहीं देखने देख नहीं पाते, मगर दूसरों का माइंडसेट ब्लॉक्स हम बहुत अच्छी तरह दिख जाता है, क्योंकि हम लोग एकदम जजमेंट एंड इवैल्यूएशन मोड से जब गुजरते थे तो दूसरों का प्रॉब्लम्स हम बहुत आराम से ढूंढ लेते हैं, मगर अपने ही अंदर जो जिस परिवर्तन हमें होने का होने का जरूरत है उस पे हमारा जर्नी बहुत धीमी गति से चलता जाता रहता है। तो इस गति में लास्ट ट्वेंटी ईयर्स से एक्सपीरियंस कर रहा हूँ, क्योंकि मैंने लाइफ में मेरे हालात ऐसे आए थे और मेरे, मैंने करियर चेंजेस भी स्टार्ट स्टार्ट करना शुरू कर दिया। मगर थैंकफुली बिकॉज मैं ट्रेनिंग एंड कोचिंग इंडस्ट्री में हूँ, मुझे मैं, मैं जो समझ रहा हूँ उस चीज़ को समझाने में भी मुझे मैंने बहुत टाइम लगाना शुरू कर दिया। उसी की वजह से मैं लास्ट टू ईयर से लाइफ और करियर ट्रांजिशन के बारे में मैंने लिख पा लिख भी पाया, पब्लिश भी कर पाया। Will skill chill clues for overcoming transition blues करके ये किताब जो मैंने लिखी है वो इस इस परिस्थिति को बहुत अच्छी तरह समझने के लिए हमारा माइंडसेट किस तरीके से फिक्स हो जाता है और उसको कैसे ओपन अप किया जा सकता है, क्योंकि बदलते हुए हालात के साथ साथ हमें अंदाज बदलना पड़ता है, मगर उस चीज़ के लिए भी एक हेल्पफुल रिसोर्स की ज़रूरत पड़ती है। तो दोस्तों, इस किताब, इसको मैं बेचने की कोशिश नहीं कर रहा हूँ, मगर इस किताब को आप किंडल में पा सकते हैं, अमेजॉन किंडल में है। फर्स्ट टू चैप्टर्स बिल्कुल फ्री है, अगर आप किताब का लिंक ढूंढ पाएंगे and this book is there in every Amazon domain, आपको मिल जाएगा uh, दो chapters to read for free. So आप खुद ही जज कर सकते हो कि मिस मैं जिस अंदाज से इस किताब को लिखा आपके लिए काम करेगा नहीं करेगा। तो इस चीज़ को मैं शेयर करने के लिए इस वीडियो में मैं आज पेश हुआ हूँ दोस्तों। Thank you very much, wish you all the best. We know that आज थर्टीन अप्रैल है, लॉकडाउन तो अभी और एक सेवनटीन डेज के लिए एक्सटेंडेड है। तो आप किस प्रकार से अभी तक लॉकडाउन को झेल रहे हो, उससे आप और बेहतर झेल सकते हो और बेहतर आप अपना कुछ स्किल्स या कोई भी कमिटमेंट आप फॉरवर्ड कर सको, इस चीज़ को विश करते हुए आपसे विदा लेता हूँ। Thank you Jagan Mantha.